गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम आपकी हिंदी ग्रामर का एक टॉपिक जो चैप्टर नंबर फाइव है, शब्द विचार पढ़ेंगे। हम जानेंगे कि शब्द किसे कहते हैं। निश्चित अर्थ को प्रकट करने वाले वर्ण समूह को शब्द कहते हैं, जैसे कुर्सी, टमाटर, बैल, पहाड़, कारी कार आदि। यह समूह सार्थक होने के साथ साथ स्वतंत्र भी आज़ाद भी होते हैं। तो जो शब्द हमारे सामने होते हैं, ये वर्णों के समूह से बने होते हैं और ये हमारे सामने एक निश्चित अर्थ प्रकट करते हैं और ये सार्थक होने के साथ साथ स्वतंत्र यानी आज़ाद भी होते हैं। अब शब्द और पद में अंतर। निश्चित अर्थ को प्रकट करने वाले स्वतंत्र वर्ण समूह को शब्द कहा जाता है, ये हम जानते हैं। परंतु जब शब्दों का प्रयोग वाक्य में होता है तो ये क्या बन जाते हैं? पद कहलाते हैं। आप जानते हैं कि जो वाक्य होता है वो शब्दों के मेल से बना होता है। तो जब वाक्य में जो शब्द आते हैं तो वो क्या बन जाते हैं? पद बन जाते हैं। जैसे लड़के, कार चलाना, ये तीनों शब्द हैं और स्वतंत्र हैं। ये कोई हमारे सामने वाक्य प्रकट नहीं कर रहे हैं। ये शब्द न रहकर पद बन जाएँगे, लेकिन अगर हम इनको वाक्य में प्रयोग करेंगे, जैसे लड़के कार चलाते हैं, तो ये क्या बन गए? पद, क्योंकि ये वाक्य में कन्वर्ट हो गए और हमारे सामने कोई निश्चित अर्थ प्रकट कर रहे हैं। विशेष शब्दकोश में केवल शब्द होते हैं, पद नहीं। शब्दों के भेद, शब्दों का वर्गीकरण निम्नलिखित प्रकार से किया जाता है। स्रोत के आधार पर, रचना के आधार पर, अर्थ के आधार पर, प्रयोग के आधार पर और व्याकरणीय प्रकार के आधार पर। पहले स्रोत के आधार पर तत्सम, तद्भव, देशज और आगत, ये स्रोत के आधार पर इनको चार भागों में डिवाइड किया गया है। रचना के आधार पर रूढ़, यौगिक और योगरूढ़। अर्थ के आधार पर एकार्थी, अनेकार्थी, पर्यायवाची और विलोम शब्द। प्रयोग के आधार पर सामान्य और तकनीकी और नेक्स्ट है व्याकरणीय प्रकार के आधार पर विकारी और अविकारी शब्द। पहला है स्रोत के आधार पर शब्दों के भेद, तत्सम, तद्भव, देशज और आगत। पहले हम तत्सम शब्द के बारे में पढ़ लेते हैं। तत्सम शब्द दो शब्दों के मेल से बना है, तत् प्लस सम। इसका अर्थ है उसके समान। हिंदी भाषा के शब्द भंडार का मूल स्रोत संस्कृत भाषा से है। संस्कृत के काव्य शब्द हिंदी में ज्यों के त्यों लिए गए हैं। अतः संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में बिना किसी परिवर्तन के लिए गए हैं तत्सम शब्द कहलाते हैं। यानी वो हिंदी भाषा में हम प्रयोग तो करते हैं, लेकिन कौन सी भाषा के वो संस्कृत भाषा के हैं, तो जो ज्यों के त्यों हिंदी में आ गए हैं, तो वो क्या कहलाएँगे? तत्सम शब्द। जैसे शिक्षा, पुत्र, प्रकाश, पुस्तक, दंत, मुख, दुग्ध, रात्रि, पुत्र, कर्पूर, कृषक और अग्नि, ये सब क्या है? तत्सम भाषा के, संस्कृत भाषा के शब्द हैं। इन्हें तत्सम शब्द कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा तद्भव शब्द। तद्भव का अर्थ है उससे उत्पन्न। हिंदी भाषा में अनेक शब्द ऐसे हैं जो संस्कृत से परिवर्तित रूप में आए हैं। अतः संस्कृत के ऐसे शब्द जो रूप परिवर्तन के साथ हिंदी में प्रचलित हुए हैं तद्भव शब्द कहलाते हैं। यानी ये आए तो तत्सम शब्द संस्कृत शब्द से है, लेकिन हिंदी में इनका रूप परिवर्तन हो गया है।
कुछ शब्द हैं हमारे सामने जो संस्कृत से हिंदी में रूप परिवर्तन कराए हैं, जैसे अग्नि का आग बन गया है, अश्रु का आँसू, अक्षी का आँख, उज्जवल का उजला। इसी प्रकार आपको सामने काफ़ी उदाहरण दिए गए हैं जो पहले संस्कृत में ऐसे थे और अब हिंदी में इनका रूप परिवर्तन होकर ये ऐसे बन गए हैं। नेक्स्ट है देश शब्द। देश शब्द का अर्थ है देश में उत्पन्न। भारत में लोक भाषाओं से अनेक शब्द ऐसे आए हैं जिसकी उत्पत्ति का ठीक से पता नहीं, अतः स्थानीय बोलियों या उपभाषाओं से हिंदी में आए हैं। ऐसे क्षेत्रीय शब्दों को शब्दों को देशज शब्द कहलाता है। ये क्या है? देश में उत्पन्न है, कुछ अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग बोलियाँ बोली जाती है, उनसे ही आए हैं तो इनको हम देशज शब्द कहते हैं। जैसे गाड़ी, जूता, ठेठ, फुनगी, डिबिया, चस्का, झटपट, तेंदुआ, लड्डू, लोटा, भिंडी और पगड़ी। आगत शब्द। आगत का अर्थ है आया हुआ। कुछ शब्द बाहर की भाषाओं से हिंदी में आए हैं, इन्हें विदेशी शब्द भी कहा जाता है। भारत में विदेशी से अनेक जातियाँ आई हैं, वे अपने साथ अपनी भाषाओं के शब्द भी लाई हैं जो हिंदी में घुल मिल गए हैं। यानी आगत शब्द वो है जो विदेशी भाषाओं से हमारी हिंदी भाषा में आ गए हैं, हम इनको प्रयोग में लाते हैं, लेकिन है कौन से ये? विदेशी शब्द, इनको हम हिंदी मानकर बोलते हैं। कौन कौन से हैं? जैसे तुर्की से है चम्मच, दरोगा, उर्दू, चाकू, कुली और काफी। अरबी से है ईमान, गरीब, ईद, फकीर, एहसान, अनक, तहसील, काजी। फारसी से आमदनी, आसमान, आसान, आईना। तो ऐसे काफी सारे शब्द हैं जो हम हिंदी में नॉर्मली यूज करते हैं, लेकिन ये सारे विदेशी भाषा के शब्द हैं। हम इनको हिंदी मानकर इन, इनका प्रयोग करते हैं, लेकिन है ये विदेशी शब्द। हिंदी में बहुप्रचलित तुरुष शब्द, तुरुप शब्द डच भाषा का है। तिब्बती भाषा के थुलमा व डाडी शब्द जापान का रिक्शा और चीनी भाषा के चाय व लीची शब्द हिंदी भाषा में काफी ज्यादा प्रयुक्त किए जाते हैं, बहुप्रयुक्त है। आँसू हिंदी में, गैस अंग्रेजी में और आँसू गैस दोनों भाषाओं से मिल गया। ये कौन सा हुआ? संकर शब्द, यानी दो भाषाओं के मिलने से जो तीसरा शब्द बनता है वो संकर शब्द कहते हैं। जैसे आँसू गैस, आँसू गैस जांच है हिंदी का करता है संस्कृत का, तो जांच करता, ये संकर शब्द हो गया। तो दो विदेशी आपस में जो दोनों ही अलग अलग भाषा, दो भाषा अलग अलग भाषाओं के मेल से जो नया शब्द बनता है वो कहलाता है संकर शब्द। नेक्स्ट है हमारा रचना के आधार पर शब्द भेद। रचना के आधार पर शब्दों के तीन प्रकार है, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द, रूढ़ का अर्थ है जमा हुआ। वे शब्द जो अपने आप में पूर्ण और दूसरे शब्दों के योग से न बने हो उन्हें रूढ़ कहते हैं। यानी जो शब्द अपने आप में ही पूर्ण है, इनको पूर्ण करने के लिए किसी अन्य शब्द की आवश्यकता नहीं है और इनके और अधिक सार्थक खंड यानी इनके टुकड़े हम नहीं कर सकते इन शब्दों के, तो वो कहलाते हैं रूढ़ शब्द।
जैसे बैल, घड़ी, चाय, वचन वचन। इन शब्दों को हम कैसे भी करके तोड़ मरोड़ नहीं सकते हैं। ये पूर्ण अपने आप में है, ना इनमें कुछ जोड़ सकते हैं, ना ही इनमें कुछ कम कर सकते हैं। ये ऐसे की ऐसे ही रहेंगे तो ये कौन से कहलाएँगे? रूढ़ शब्द। नेक्स्ट हमारा यौगिक शब्द। यौगिक का अर्थ है जोड़ से बना। जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों या शब्दांशों से बनते हैं, उन्हें यौगिक शब्द कहते हैं। इनका निर्माण निम्नलिखित विधियों से हो सकता है, जैसे अपमान प्लस इत अपमानित, दो के मेल से बना है, निर्धन निर्धन, नर इंद्र नरेंद्र और अवगुण अवगुण। तो ये क्या है? ये शब्द दो शब्दों के मेल से बने हैं तो इन्हें क्या कहेंगे? यौगिक शब्द। तीसरा है हमारा योग रूढ़ शब्द। योग रूढ़ का अर्थ है योग युक्त रूढ़। वे शब्द जो यौगिक होते हैं, यानी यौगिक यानी दो शब्दों के मेल से बने हुए होकर भी किसी एक ही अर्थ में, यानी यौगिक शब्द है, लेकिन ये रूढ़ शब्द कहलाएँगे तो इन्हें योग रूढ़ कहते हैं, जैसे जलज और पीताम्बर। पीताम्बर मान के चलो, जैसे पीता प्लस अंबर, जिनको पीला है जिनका अंबर तो ये श्री कृष्ण के रूप में प्रयुक्त होता है और जलज है जल में उत्पन्न तो ये भी दो शब्दों के मेल से बना है, लेकिन इसका एक ही अर्थ है कमल। तो कमल को हम जलज कहते हैं तो ये दो अलग अलग होते हुए भी एक ही अर्थ में प्रयुक्त होंगे।